Hello friends, Radhe Radhe, welcome back to my channel, जहाँ पर बातें करते हैं हम ऑल इन टॉपिक पर। तो गाइज मैं अपनी राधा रानी की प्राण प्रतिष्ठा करने के लिए जा रही हूँ और ये है हमारी प्यारी सी लाडो। तो इनकी प्राण प्रतिष्ठा मैंने किस प्रकार की है, वैसे तो ये पाँच दिन की मानी जाती है, लेकिन मैंने एक दिन में ही राधा रानी की प्राण प्रतिष्ठा की है। तो पहले दिन उनको अनाज में बैठाया जाता है, यानी कि आप चावल में, गेहूँ में या फिर पाँच प्रकार का अनाज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर उनको चावल के अंदर बैठाऊंगी। तो आप एक दिन में भी राधा रानी की प्राण प्रतिष्ठा कर सकते हैं। तो ये देखिएगा, मैंने एक पात्र में बड़ा सा पात्र लिया है, उसके अंदर मैंने राधा रानी को बैठाया है और मैंने उसमें चावल डाल दिए हैं। और चावल डालने के बाद मैं इसको ढक करके एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दूंगी। और मैंने राधा रानी की आंखों पर लाल कलर का कपड़ा भी बांधा है। कहते हैं ना कि जो भगवान जी की आंखों पर पट बांधते हैं और बाद में फिर उसको खोलते हैं तो भगवान जी खुद साक्षात उसमें आ जाते हैं, उनकी शक्तियां जो हैं उनमें ही आ जाती हैं। तो मैं एक घंटे के लिए वापस से इसको ढक कर के रख दूंगी। आप कोई भी लाल या फिर पीले कपड़े से ढक करके रख दीजिए। एक घंटे होने के बाद मैं राधा रानी को जो चावल हैं उनमें से उनको निकाल लूँगी। तो आप भी इसी प्रकार से एक दिन में लड्डू गोपाल जी हों या राधा रानी हो, आप उनकी प्राण प्रतिष्ठा कर सकते हैं। तो ये देखिए, राधा रानी को मैंने चावलों के अंदर से निकाल लिया क्योंकि एक घंटा हो चुका था। तो गाइज़ आप भी इसी तरीके से कर सकते हैं। फिर क्या होता है कि दूसरे दिन सब्जी में बैठाना होता है, तो इसी प्रकार से एक घंटे के बाद फिर वापस दोबारा मैं राधा रानी को सब्जी के अंदर बैठाऊंगी। तो पहले दिन चावलों में, फिर दूसरे दिन सब्जी में, तीसरे दिन फल में, चौथे दिन फूलों में बैठाया जाता है और पंचामृत से इनका स्नान कराया जाता है। तो मैं वापस से फिर इनको इसी तरीके से सब्जी के अंदर बैठा रही हूँ। जो भी सब्जी आपके पास हो आप वो रख सकते हैं, जो सीज़न की चली हुई सब्जी है वो रख सकते हैं। और मैं बहुत खुश हूँ कि राधा रानी हमारे घर पर आए हैं। तो फिर से देखिए गाइज, मैंने वो ही पात्र लिया है, उसी में ही मैंने सब्जी रख दी है और उनको ढक कर रख दिया है। और फिर देखिए एक घंटा हो चुका है। एक घंटे के बाद वापस से मैं उनको सब्जी के अंदर से निकाल करके जो मैंने फल लिए हैं उनके अंदर बैठा दूंगी। फल भी आप सीजन के अनुसार ले सकते हैं। और जो ये सब्जी है इनको आप प्रसाद के रूप में यूज़ कर सकते हैं। भगवान जी का भोग इससे नहीं लगाया जा सकता है। और ये देखिएगा, अब जो मैंने तीसरा जो घंटा है, यानी कि उनको मैं फल में बैठाऊँगी। जो पहले दिन मैंने चावल में बैठाया, दूसरे दिन मैंने सब्जी में मतलब जो दिन के अनुसार करते हैं, मैं तो एक दिन के अंदर ही प्राण प्रतिष्ठा उनकी कर रही हूँ। तो तीसरे घंटे में मैंने उनको फल के अंदर बैठाया है। आप फल भी कोई भी ले सकते हैं। तो फिर वापस से मैं ऐसे ही उनको ढक कर के रख दूँगी और राधा रानी के जो नाम का उच्चारण है, उनके मंत्र है, उनका जाप करते हुए आप इस काम को करिएगा। और फिर से गाइस देखिए, एक घंटा हो चुका है और अब मैं राधा रानी को फल के अंदर से भी निकाल लूँगी। उसके बाद मैंने यहाँ पर फूल लिए हैं। आप यहाँ पर कोई से भी फूल ले सकते हैं और फूल मैं फिर मैं वापस से एक घंटे के लिए राधा रानी को फूलों के अंदर भी बैठा दूँगी। तो सबसे पहले तो फल में से निकाल लेते हैं। आप इनका जो फल है उनका क्या करना है, फल आप परिवार में बांट सकते हैं, आप इनको पंडित को भी मंदिर में दे सकते हैं। और अब देखिए मैंने राधा रानी को फूलों के अंदर बैठा दिया है। वापस से फिर एक घंटे के लिए मैं उनको बैठाऊंगी। वापस से फिर ऐसे ही कपड़ा ढक देना है। और जो ये फूल हैं इनको क्या करना है, फूल काम आ ही जाते हैं, इनको सुखा के अपने गमले वगैरह में डाल लीजिए। और गुलाब की जो पंखुड़ियाँ हैं वो तो फेस पैक बनने में भी काम आ जाती हैं। तो वैसे ही एक घंटा फिर हो चुका है। तो गाइज़ अब मैं यहाँ इनको फूलों में से निकाल लूँगी। निकालने के बाद राधा रानी का पंचामृत से स्नान कराया जाएगा। तो देखिए राधा रानी का स्नान तो मैं आपको इसमें नहीं दिखाऊंगी। और पंचामृत में मैंने शहद, दही, दूध, बूरा, घी और सादा जल और उसी के अंदर मैंने गंगा जल मिला लिया है। और पंचामृत पांच चीज़ों से बनाया जाता है। तो स्नान मैं आपको इसमें क्यों नहीं दिखा रही हूँ, क्योंकि देखिएगा राधा रानी ने कोई भी वस्त्र धारण नहीं किए हुए हैं, तो मुझे उनका स्नान अच्छा नहीं लग रहा दिखाते हुए। तो मैं आपको जो लाडो स्नान कर चुकी होगी और वस्त्र पहन चुकी होगी वही आपको मैं दिखाऊंगी। तो निकाल लेती हूँ फूलों में से। तो देखिएगा मैंने राधा रानी को अपनी लाडो को स्नान करा दिया है। स्नान कराने के बाद उनको पोशाक पहना दी है और सामने रखा है मैंने उनके शीशा, क्योंकि कहते हैं ना जो कि पट्टी निकलती है आंखों पे से, तो सीधा भगवान जी खुद दर्शन करते हैं तो ज़्यादा अच्छा होता है। हमें भगवान जी के दर्शन एकदम से नहीं करने चाहिए, सबसे पहले उनका दर्शन उनको ही कराना चाहिए। तो मैंने जो उनके सामने शीशा रखा है, उसके बाद मैं उनकी आंखों पे से धीरे धीरे करके पट्टी हटा दूंगी। तो देखिए मैं जो राधा रानी को बंधी हुई पट्टी है वो खोल रही हूँ।
और ये देखिए राधा रानी कितनी सुंदर लग रही है, मेरी लाडो कितनी प्यारी लग रही है। और स्माइल देखिएगा किस तरीके से आई हुई है, जबकि मैंने अभी बाल राधा रानी का श्रृंगार ही नहीं किया है। और ये देखिएगा कितनी प्यारी, कितनी भोली भाली सी है ना हमारी राधा रानी। आप भी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि हमारी बाल राधा रानी आपको कैसी लगी। और इनका नाम भी बताइएगा कि मैं इनका नाम क्या रखूँ, अभी मैंने इनका नाम नहीं सोचा है। तो ये देखिएगा, बहुत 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 सुंदर है हमारी बाल राधा रानी, हमारी किशोरी जी। और अब मैं इनका जो अच्छे से जैसा वो मुझसे श्रृंगार करवाएंगी वो श्रृंगार करूँगी उनका, जैसे भी वो मुझसे कराती हैं। और पहले तो देखिए कितने अच्छे से अपने आप को देख रही हैं। तो ये देखिएगा गाइज, राधा रानी ने मुझसे ऐसे श्रृंगार करवाया है, मैंने जो भी उन्होंने श्रृंगार जैसे भी करवाया है मैंने उसी प्रकार से उनका श्रृंगार किया है। और गाइज मैं ना उनको ग्रीन कलर की पोशाक पहनाने वाली थी, पता नहीं राधा रानी को पसंद ही नहीं आई, उन्होंने पहनी नहीं, फिर वापस से मैंने उनको रेड कलर की पोशाक पहनाई। और ये देखिएगा आपको राधे राधे बोल रही हैं और कितने सुंदर लग रही हैं। और हेयर स्टाइल देखिए मेरी राधा रानी का कितना प्यारा है, मैंने पफ वाला बनाया है। और जैसे भी उनसे उन्होंने श्रृंगार कराया, बिना श्रृंगार के भी राधा रानी बहुत सुंदर लग रही हैं। और अब ये आ चुके हैं मंदिर में। मंदिर में मैंने पूजा कर दी है। पूजा के साथ जो मैंने भोग लगाया है, भोग में खीर और अरवी की सब्जी पूरी बनाई है, क्योंकि जो राधा रानी को अरवी की सब्जी बहुत ज़्यादा पसंद है। और साथ में मैंने उनको दूध और मीठा भी दे दिया था। साथ में उनका जो श्रृंगार का सामान अर्पित किया हुआ है, श्रृंगार के सामान में उनकी चूड़ी, लिपस्टिक, बिंदी जो भी होता है वो मैंने अपनी बाल राधा रानी को चढ़ाया हुआ है। और देखिए यहाँ पर मैंने मिष्ठान भी रखा है। आप यहाँ पर फल भी जैसे भी आपके यहाँ पर सुविधा है आप कर सकते हैं, भाव अच्छे होने चाहिए। तो देखिए राधा रानी कितनी मुस्कुरा रही हैं, कितने सुंदर लग रहे हैं। और मेरे बांके बिहारी जी को भी देखिएगा कितने प्यारे लग रहे हैं, छोटे वाले लल्ला को भी देखिएगा। तो गाइज़ उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मेरी वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचती रहे। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि राधा रानी आपको कैसी लगी और मैं इनका क्या नाम रखूं, ज़रूर ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। आज के लिए इतना ही। राधे राधे, हरे कृष्णा।